कोविड 19 महामारी के बीच ही देश भर में परिंदों की तेजी से होती मौतों ने लोगों में दहशत फैला दी है। कई राज्यों में बर्ड फ्लू के मामले की पुष्टि हुई है और कई राज्यों में जंगली पक्षियों, कौवों और मुर्गियों की मौत के कारणों का पता लगाया जा रहा है। इसी बीच nagpur जिले के रिंगनाबोड़ी, मसाला, मिनीवाड़ा, चकदोह क्षेत्र में शनिवार को उस समय खलबली मच गई जब पेड़ के नीचे बड़ी संख्या में तोते, कौवे, जंगली कबूतर, चिड़िया आदि पक्षी मृत पाए गए। देश में आई इस नई आपदा को रोकने के लिए केंद्र सरकार ने स्थानीय अधिकारियों के साथ समन्वय तेज कर दिया है। पशुपालन और डेयरी विभाग ने संभवित हॉटस्पॉट की निगरानी बढ़ाने और निरंतर संचार बनाए रखने अलर्ट के लिए कहा है। और इसी बीच nagpur जिले के रिंगनाबोड़ी, मसाला, मिनीवाड़ा, चकडोह क्षेत्र में शनिवार को उस समय खलबली मच गई जब पेड़ के नीचे बड़ी संख्या में तोते, कौवे, जंगली कबूतर, चिड़िया आदि पक्षी मृत पाए गए, जिसके चलते बर्ड फ्लू की आशंका के कारण पशु संवर्धन विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों की उपस्थिति में मृत पक्षियों के नमूनों को जांच के लिए राष्ट्रीय प्रयोगशाला भोपाल भेजा गया तथा मृत पक्षियों को सुरक्षित तरीके से जला दिया गया। कोंढाली से सात किलोमीटर दूर रिंगनाबोड़ी के पुलिस पटेल संजय नागपुरे को गांव के किसानों ने गत आठ दिनों से खेत तथा जंगल में तोते, कौवे, जंगली कबूतर, चिड़िया पक्षियों के मरने की जानकारी दी। उन्होंने गांव के कोतवाल सचदेव बांगड़े के साथ रिंगनाबोड़ी, आकेवाड़ा, चकडोह आदि परिसर में जाकर निरीक्षण किया। पेड़ों के नीचे बड़ी संख्या में मृत पक्षी पड़े थे। कुछ मृत पक्षी पेड़ पर लटके रहे थे। बर्ड फ्लू का संक्रमण फैलने की खबर मिलते ही प्रवासी पक्षियों के प्रजनन के स्थानों पर विशेषकर ध्यान रखा जाता है। ऐसी नदियों या ऐसे स्थानों की निगरानी खास तौर से की जाती है जहां यह पक्षी अपना डेरा जमाते हैं। इसका कारण यह है कि नदियों का पानी इस संक्रमण का आसान वाहक साबित होता है। बर्ड सेंचुरी, इसके आसपास के इलाके और नदियों की निगरानी वन विभाग के लोठा करते हैं। संक्रमण फैलते ही मुर्गियां या पाले जाने वाले पक्षियों को मारने की प्रक्रिया शुरू की जाती है। ऐसे करने से संक्रमण फैलने से रोका जा सकता है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ दिशा हटवार, BC news, nagpur.